ये आपका 7 जुलाई 2020 का जो करंट अफेयर्स है उसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं। तो पहला अगर आप क्वेश्चन की बात करें या पहले करंट अफेयर्स की बात करें तो वो, वो कौन सा है? Which company gets DCGI Drug Controller General of India approval to launch its generic version of Remdesivir Desrem at four thousand eight hundred rupees में। तो किस, कौन सी ऐसी कंपनी है जिसने ये रेमडेसिविर ग्रुप की एक दवाई बनाई, उसका जेनेरिक वर्जन बनाया, उसका नाम क्या था? डेसरेम, और उसका अप्रूवल लिया, कहाँ से अप्रूवल लिया? डीसीजीआई से। तो वो कंपनी कौन सी थी? माइलैन एनवी। अब यहाँ पे कुछ क्वेश्चन आते हैं कि सबसे पहले तो ये रेमडेसिविर का क्या मसला है, क्या है ये? तो ये एक फॉर्मूला है, या आप ये कह सकते हो एक फॉर्मूला ही कह लो, एक मेडिसिन टाइप की है। वो क्या करती है, उसका एक दूसरा नाम भी है G S five seven three four और या फिर जी एस संतावन चौंतीस हिंदी में। तो ये एक आ, ये दवा है जिसे बायोफार्मास्यूटिकल जो कंपनी है जी लीड साइंस उसने बनाया था। और अगर शॉर्ट में ये बोला जाए तो ये एंटी वायरस का जो है एंटी वायरस स्पेक्ट्रम है, एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम है। केमिकल टर्मिनोलॉजी में या केमिस्ट्री का जो लोग जानते हैं या जो मेडिसिन क्षेत्र से जुड़े हैं उन्हें मालूम है कि एक एक स्पेक्ट्रम टाइप का है जो किसका विरोध करता है, किसके एंटी रूप में यूज़ होता है, वायरस के रिगार्डिंग यूज़ होता है। तो अड़तालीस सौ रुपये में ये इसका अप्रूवल लिया था। कहाँ से लिया था? डीसीजीआई ने। कंपनी कौन सी थी? माइलैन एनवी। इसके अगर जो हेड हैं या जो मतलब controller drug controller general of India हैं वो कौन है? बीजी सोमानी, जिन्हें 14 अगस्त 2019 को अपॉइंट किया गया था। डीजीसीआई के जो कंट्रोलर जनरल हैं वो कौन है? बीजी सोमानी। अगर माइलैन एनवी की बात करें तो ये एक नीदरलैंड की कंपनी है और ग्लोबली जेनेरिक दवाइयाँ बनाना बनाने के लिए मशहूर है। सेकंड है who appointed as first chairman of I F S C A International Financial Service Centre Authority, तो वो कौन है? इंदेत इंदेती श्रीनिवास। इसके हेडक्वार्टर की बात करें तो कहाँ पे है? गांधीनगर गुजरात में। और इसकी जो मतलब स्थापना हुई वो कब कब हुई? अप्रैल 27 2020 को। Which state launch first plasma bank for COVID nineteen patient, तो ये कौन सा है? वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल की जो वो है मुख्यमंत्री या चीफ मिनिस्टर वो कौन है अभी वर्तमान में? ममता बनर्जी। और वहाँ के जो गवर्नर हैं वो कौन है? जयदीप धनखड़।
और जिन्होंने 30 जुलाई 2019 को क्या लिया था? चार्ज लिया था पश्चिम बंगाल का। सेकंड है which state government reserve seven seventy five percent job with less than five fifty thousand salary in private sector of the state for locals. ऐसी कौन सी गवर्नमेंट है, है जिसने पचास हज़ार से नीचे की जितनी भी जॉब दी जाएंगी वो किसके लिए दी जाएंगी? लोकल्स के लिए। उसमें से जो सेवेंटी फाइव परसेंट जो जॉब है वो लोकल के लिए दी जाएंगी। ये कंपल्सन कर दिया है गवर्नमेंट के ऑर्डर के थ्रू। तो वो कौन सा स्टेट है? हरियाणा। हरियाणा के अभी आपको मालूम ही होंगे कि तो चीफ मिनिस्टर कौन है हरियाणा के? मनोहर लाल खट्टर। और यहाँ के गवर्नर कौन है? Satyadev Narayan Arya. Which state launch alternative Chinese banned app I E cam scanner named as self scan? ऐसी कौन सी गवर्नमेंट है जो चाइनीज ऐप बंद हुआ तो उसमें कैम स्कैनर नाम का, जिससे आप लोग भली भांति परिचित होंगे, तो जैसे ही कैम स्कैनर बंद हुआ तो उसके रिगार्डिंग या उसके लिए या उसकी कमी को पूरा करने के लिए सेल्फ स्कैन नाम का एक स्कैनर ऐप लॉन्च कर दिया। तो वो कौन सी थी? गवर्नमेंट ऑफ वेस्ट बंगाल, जहाँ की चीफ मिनिस्टर कौन है? ममता बनर्जी। और यहाँ के गवर्नर कौन है? Jagdeep Dhankhar. Which bank tie up with Mastercard to facilitate cross border remittance? ऐसी कौन सी गवर्नमेंट है जिसने टाई अप किया है मास्टर कार्ड के साथ किस चीज़ को आसान करने के लिए? जो क्रॉस बॉर्डर मतलब बाहर से जो रेमिटेंस आता है उस चीज़ को सुविधा मतलब सुगम बनाने के लिए किस बैंक ने टाई अप किया है मास्टर कार्ड के साथ? तो ये कौन है? स्टेट बैंक ऑफ मॉरिशस। इसने टाई अप किया है इसके साथ, मतलब मास्टर कार्ड के साथ। और किस चीज़ के लिए कि जो रेमिटेंस आता है, जो बाहर से पैसा आता है, उन सब चीज़ों को क्या किया जाए, सुविधाजनक बनाया जाए। ये मॉरिशस के गवर्नमेंट के साथ है। ये सेकंड लार्जेस्ट गवर्नमेंट है मॉरिशस का। अगर मॉरिशस के जो प्राइम मिनिस्टर हैं उसकी बात करें तो प्रविंद जगन्नाथ हैं। अगर यहाँ की कैपिटल की बात करें मॉरिशस की तो वो है पोर्ट लुइस। अगर करेंसी करेंसी की बात करें तो वो चलता है मॉरिशस रुपीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है which association adopt new branding and visual identity on completion of hundred year of participation by Indian athletes at the Olympic game. ऐसी कौन सी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो इंडिया की एसोसिएशंस ने अडॉप्ट किया है नई ब्रांडिंग मतलब नए चिन्ह, नई विजुअल आइडेंटिटी, किस खुशी में कि सौ वर्ष पूरे हो गए जो इंडियन एथलीट्स हैं उनको ओलंपिक में भाग लेते हुए। तो सीधी सी बात है, एथलीट की बात हो रही है तो किस किसकी बात होगी? इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन आईओए। अगर आईओए की बात करें तो ये 1927 में स्टेब्लिश हुआ था। इसके अगर प्रेसिडेंट की बात करें तो डॉक्टर नरेंद्र ध्रुव बत्रा इसके प्रेसिडेंट हैं। सेक्रेटरी जनरल की बात करें तो राजीव मेहता हैं।
और जो इनका पहला लोगो था वो तब से ही चला आ रहा है जब 1927 में इसकी स्थापना हुई थी। अब बात आती है कि which country launch new spy satellite of फैक 16। तो ऐसी कौन सी कंट्री है जिसने अभी स्पाई सैटेलाइट या जासूसी उपग्रह उपग्रह सॉरी लॉन्च किया है? तो वो है इजराइल ने। तो इजराइल की अगर कैपिटल की बात करें या राजधानी की बात करें तो क्या है? Jerusalem. Prime minister Benjamin Netanyahu, currency है इजरायली सेकेल। फिर क्या है? Who win Austrian grand prix, Australian grand prix 2020। तो ये किसने? मर्सिडीज के ड्राइवर थे। तो यहाँ पे ऑस्ट्रियन, ऑस्ट्रियन ग्रैंड प्रिक्स किसने जीता है 2020 का? मर्सिडीज के ड्राइवर हैं और उन्होंने कौन थे? वी वोटास, इन्होंने जीता है ये ऑस्ट्रियन ग्रैंड प्रिक्स। लास्ट है which two company form JV joint venture company to develop solar and thermal power assets. तो कौन कौन सी है? NLC and Coal India Limited. तो एनएलसी और कोल इंडिया जो लिमिटेड है उन्होंने फाइव गीगाबाइट का सोलर और थर्मल पावर कैपेसिटी की एक व्यवस्था बनाई है या ज्वाइंट वेंचर इन्होंने लॉन्च किया है इसके regarding. So this is all about today's current affairs. Thank you for.